नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। मात्र एक उपाय करने से ही आप भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न कर सकते हैं और अपनी हर इच्छा को पूरी कर सकते हैं। आपके जीवन में यदि कोई भी कष्ट हो तो भगवान भोलेनाथ की यदि आप शरण में जाएंगे तो आपको 100% पॉजिटिव रिजल्ट आपके जीवन में मिलेगा, आपकी हर इच्छा पूरी होगी। भगवान भोलेनाथ बहुत ही दयालु है, यदि उन्हें सच्चे दिल से याद किया जाए और एक सादा जल भी उनके shivling पर अर्पित किया जाए तो आपको वनवांछित फल की प्राप्ति होती है। आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानी हो तो आप इस शिवरात्रि कौन सा ऐसा महा अचूक उपाय करें ताकि आपकी हर इच्छा पूरी हो। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी विस्तृत जानकारी दूंगी। दोस्तों, 21 फरवरी को बहुत ही हर्षोल्लास से महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाएगा और इस शिवरात्रि पर बहुत ही अद्भुत संयोग बन रहा है, जिसके जीवन में यदि कोई भी समस्या हो तो एक दिन की पूजा पाठ से ही आपकी हर इच्छा पूरी हो सकती है। लेकिन पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ यदि आपने भोलेनाथ की पूजा करी तो ही आपको मनवांछित फलों की प्राप्ति होगी। दोस्तों, तो चलिए आइए तो चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, यदि आप आर्थिक तंगी से बहुत अधिक परेशान हैं, कर्ज के बहुत अधिक शिकार है, आपकी आय अधिक नहीं होती है, खर्चे अधिक होते हैं, तो कौन सा ऐसा अचूक उपाय करें दोस्तों। चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव शंकर के वाहन नंदी अर्थात बैल को यदि आप हरा चारा खिलाते हैं तो चारा खिलाने के साथ साथ यदि आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप यदि 108 बार करेंगे तो इस उपाय करने मात्र से ही आपकी धन संबंधित सभी समस्याएं दूर होगी। दोस्तों, इसके अलावा अगर कहीं आपका पैसा फंसा हुआ है तो भी आपको वह प्राप्त होगा और कर्ज से भी आपको मुक्ति प्राप्त होगी। दोस्तों, आप भगवान भोलेनाथ की पूरी विधि विधान से पूजा अर्चना तो करें, लेकिन इस उपाय को अवश्य करें तो ही आपको सफलता प्राप्त होगी। इसी तरीके से यदि आप पर शत्रु पक्ष बहुत अधिक हावी है, आप शत्रुओं से बहुत अधिक परेशान हैं, तो आपको क्या करना चाहिए। शिवरात्रि के दिन shivling पर आप दूध से अभिषेक करने के बाद उसके पास बैठकर आप रुद्रा अष्टक का पाठ करें। यह उपाय करने से अगर आपके ऊपर कोई शत्रु आपको परेशान करता है तो आपको इससे छुटकारा अवश्य प्राप्त होगा और अगर आप किसी झूठे मुकदमे में फंसे हुए हैं तो उससे भी आपको मुक्ति प्राप्त होगी। दोस्तों, यह बहुत ही छोटे-छोटे उपाय है, लेकिन पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ किया जाए तभी उनका सार्थक रिजल्ट आपके जीवन में आपको प्राप्त होगा। इसी तरीके से वैवाहिक जीवन में आपके बहुत अधिक ग्रह कलेश है या आपका विवाह नहीं हो रहा है, आप विवाह करना चाहते हैं लेकिन फिर भी आपकी इच्छा पूरी नहीं हो रही है, तो आपको क्या करना चाहिए? इस शिवरात्रि के दिन, महाशिवरात्रि के दिन आप सुहागन महिलाओं को सुहाग का सामान दें। इसके अलावा इस दिन गरीब और जरूरतमंद महिलाओं के मदद करने से भी भगवान शिव की कृपा आपके ऊपर बरसेगी। आपको वैवाहिक जीवन में चल रही परेशानियों से छुटकारा प्राप्त होगा। ये सभी उपाय मैं आपको इस तरीके से बता रही हूँ कि आपको पूरी पूजा विधि तो आपको अपनानी है। आप यदि व्रत करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। आप नित्य क्रिया से निवृत्त होकर सुबह सुबह यदि shivling की पूजा अर्चना करते हैं पूरी विधि विधान से, जो मैंने पिछले वीडियोस में बताए हैं, आप उन्हें देखकर जान सकते हैं। लेकिन जो ये उपाय मैं बता रही हूँ उन्हें आपको अपनी पूजा में सम्मिलित करना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। दोस्तों, इसी प्रकार से यदि आप अभी तक नौकरी के लिए बहुत अधिक परेशान हैं, व्यापार भी आपका अच्छा नहीं चल रहा है, आप बहुत अधिक हर तरफ से परेशान हो गए हैं, तो इस शिवरात्रि आपको नौकरी तथा व्यापार से दिक्कत हो रही है, उससे छुटकारा प्राप्त करने के लिए क्या करना चाहिए? आपको shivling का शहद से अभिषेक अवश्य करना चाहिए। इससे आप यदि अभिषेक करेंगे शहद से तो नौकरी तथा व्यापार में जो भी परेशानी होगी वह धीरे-धीरे स्वतः ही दूर होने लग जाएगी। इसी प्रकार से आपका दुर्भाग्य आपका साथ नहीं छोड़ता है, आपकी किस्मत आपको साथ नहीं देती है, तो इस शिवरात्रि आपको क्या करना चाहिए? महाशिवरात्रि के दिन आपको दान करना चाहिए जरूरतमंदों को। भगवान शिव आप पर प्रसन्न होते हैं, आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। इसके अलावा आपको सारी दिक्कतें भी खत्म हो जाएगी। ये बहुत ही छोटे-छोटे मैंने उपाय बताए हैं, इनको करना बहुत अधिक मुश्किल नहीं है, लेकिन यदि आप पूरी श्रद्धा विश्वास के साथ करेंगे, भगवान शिव का यदि आप नमन करते रहेंगे पूरे मन से और व्रत करेंगे, पूजा अर्चना करेंगे, इन उपायों को अपने जीवन में अपनाएंगे, तो 100% भगवान भोलेनाथ आपकी हर इच्छा पूरी करेंगे। दोस्तों, जब भी हम पूजा पाठ करते हैं तो हमें जो कार्य नहीं करने चाहिए उनका भी हमें ध्यान रखना चाहिए। इस दिन आप काले नीले वस्त्रों को आप नहीं पहने, इस चीज़ का ध्यान दें। किसी से आप झगड़ा नहीं करें, किसी का मन आप नहीं दुखाएं और आप नॉनवेज का सेवन भी नहीं करें। जब भी हम पूजा पाठ करते हैं तो इन चीज़ों का त्याग हमें अवश्य करना चाहिए। और छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं उनका ध्यान भी यदि रखते हुए हम पूजा पाठ करेंगे तो ही हमें अच्छा रिजल्ट हमारे जीवन में प्राप्त होता है। ये उपाय आप मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं या फिर अपने घर पर भी कर सकते हैं। दान दक्षिणा आप गरीबों में दे सकते हैं, किसी ब्राह्मण को दे सकते हैं या किसी भी जरूरतमंद को आप दे सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो बहुत अधिक पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक करना ना भूलें और दूसरों को भी इसे आप शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी इन इन्फॉर्मेशन का ज्ञान हो सके और वह भी अपने जीवन में इन उपायों को अपनाकर अपने जीवन को बहुत अधिक आसान और सरल बना सके और खुशियां प्राप्त कर सके। दोस्तों, आपके कोई भी सुझाव हो तो कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.